Maharashtra से एक बार फिर बड़ी खबरें आई हैं। Ramdas Athawale जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, आरपीआई के अध्यक्ष भी हैं। रामदास जी, लगातार Aaj Tak पर आपसे बातचीत हो रही है। आज स्थिति यह है कि जी कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है। रामदास जी, Shiv Sena का वहां से कहना है, अरविंद सावंत ने कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कानूनी लड़ाई करेंगे वो। वो कह रहे हैं दो तिहाई अगर बीजेपी में मर्ज कर सकते हैं तभी एग्जिस्ट कर सकते हैं, नहीं तो उन्हें अयोग्य घोषित करेंगे। अब कैसे होगा, खेल बिगड़ जाएगा क्या? आप तो देवेंद्र फडणवीस जी को मुख्यमंत्री बना रहे थे सर।
नहीं, मुझे लगता है कि अरविंद सावंत जी जो कुछ भी बोलते रहे, लेकिन ये कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग भी तैयार है। एकनाथ शिंदे जी उसके लिए तैयार है। उनके पास टू थर्ड मेजोरिटी क्लियर है। 38 लोगों ने अभी तक सिग्नेचर कर दिए हैं और 55 लोगों में से 38 37 लोग लगते हैं, लेकिन अभी उनके पास 37 लोग हैं और भी दो तीन लोग आने की संभावना है। तो मुझे लगता है कि कानूनी लड़ाई वो लड़ रहे हैं और वो उसको चैलेंज देने का काम एकनाथ शिंदे जी का ग्रुप कर रहा है। तो टू थर्ड मेजोरिटी अगर उनके पास है तो उसमें क्या दिक्कत है? उनके ग्रुप को मान्यता देने का काम जरूर मतलब विधानसभा स्पीकर का है, लेकिन वहाँ स्पीकर नहीं है, डिप्टी स्पीकर है, उन्होंने मान्यता देनी चाहिए। राज्यपाल को भी मतलब सिग्नेचर का पत्र भेजा है, तो वो सिग्नेचर बोगस कैसी हो सकती है? जो गुवाहाटी में सभी एमएलए वहां बैठे हैं, वहां उन्होंने चर्चा करके सिग्नेचर कर दी है, वो सिग्नेचर कैसी बोगस हो सकती है? और इसीलिए कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए एकनाथ शिंदे जी बहुत बड़े कैपेबल है और Shiv Sena कितना भी कानूनी लड़ाई लड़े लेकिन उसमें Shiv Sena हार जाएगी।
हम्म, तो बीजेपी में ज्वाइन क्यों नहीं कर लेते हैं ये लोग? क्योंकि अब तो विचारधारा बीजेपी की प्रशंसा भी कर रहे हैं, Shiv Sena कह रही है बीजेपी में मर्ज कर जाए।
नहीं, बीजेपी में मर्ज करना है या नहीं वो तो उनकी अलग ही बात है, लेकिन अभी तो फिलहाल Shiv Sena का बड़ा ग्रुप करके वो यहाँ अपना ग्रुप बनाएंगे।
हम्म,
बाद में क्या करना है, अगर उनको बीजेपी में शामिल होना है या नहीं होना है वो तो वो एकनाथ शिंदे जी का ग्रुप तय करेगा।
हम्म।
लेकिन फिलहाल उनको Shiv Sena की, अधिकृत Shiv Sena की मान्यता उनको मिलनी चाहिए, क्योंकि उनके साथ Shiv Sena से डबल से ट्रिपल एमएलए उनके पास है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि एकनाथ शिंदे जी के ग्रुप को मान्यता मिलनी चाहिए और उनको मान्यता देनी चाहिए।
अब तो खैर आदित्य ठाकरे को छोड़कर कोई विधायक मंत्री है भी नहीं उद्धव ठाकरे के साथ खड़ा। Uday Samant एक और मंत्री थे, वो भी रवाना हो गए हैं। मेरा सवाल आपसे यह है कि संजय राउत कह रहे हैं कि नहीं होगा कुछ गुवाहाटी में, आना पड़ेगा चौपाटी में।
हाँ, तो मतलब ये जो बोल रहा है कि नहीं कुछ होगा, गुवाहाटी में आना पड़ेगा, चौपाटी में, तो ये चौपाटी में आने के लिए वहाँ गए हैं, वहाँ कुछ रहने के लिए नहीं गए हैं। चौपाटी आएंगे और चौपाटी आकर संजय राउत को चौपट करने का काम जरूर करेंगे। मतलब चौपाटी तो आना ही बाकी है और उनको चौपट करना बाकी है। तो मुझे लगता है कि जरूर वो चौपाटी आएंगे, मुंबई में आएंगे और हाउस में बहुमत सिद्ध करने का काम जरूर करेंगे। इस सरकार को गिराने का काम करेंगे और नई सरकार बनाने का काम एकनाथ शिंदे जी करेंगे।
उन्होंने एक और सीधा सीधा आप एनडीए के सहयोगी हैं, बीजेपी पर फिर से आज वार किया है। उन्होंने कहा है कि हमारे बाप सिर्फ एक हैं, उद्धव बाला साहब ठाकरे। आपके बहुत सारे हैं, दिल्ली वाले हैं, गुजरात वाले हैं, असम वाले हैं, आप अपने बाप पर चुनाव लड़ो।
क्या क्या मैं तो समझा नहीं क्या।
संजय राउत ने बोला सर कि बाला साहब के नाम पर आप लोग फोटो मत लगाओ उनकी, वो हमारे बाप हैं।
हाँ,
आपके बहुत सारे बाप हैं जो दिल्ली में एक बाप बैठे हैं, एक बाप आपके गुजरात में वडोदरा में है, उनसे मिलते रहते हो, आप घूमते रहते हो, उनके नाम पर चुनाव लड़ो।
अच्छा, नहीं नहीं, उनके नाम पर लड़ना है या वो लड़ना है वो बाद में तो देखेंगे, लेकिन एकनाथ शिंदे जी को बाला साहब का नाम लेने का अधिकार है, क्योंकि शिवसेना बाला साहब के नेतृत्व में बढ़ गई, उसमें एकनाथ शिंदे जी ने काम किया है और एकनाथ शिंदे जी को बाला साहब का नाम लेने का जरूर अधिकार है। उन्होंने भी मतलब कष्ट किए हैं। खाली संजय राउत तो सामना चलाते रहे, सामना करते रहे, लेकिन एकनाथ शिंदे जी का भी बहुत बड़ा योगदान है, इसीलिए उनको भी बाला साहब का नाम लेने का अधिकार है। और इसीलिए मुझे लगता है कि जो संजय राउत बोल रहे कि भाई इनके बाप दिल्ली में है कि गुजरात में है, नहीं, उनके गुजरात और इसका बाप का विषय बिल्कुल नहीं है। बीजेपी का इनके झगड़े से कोई संबंध नहीं है। ये झगड़ा आपस के आपस का मामला है। इनकी नाराजगी थी, इसीलिए उन्होंने बंद कर दिया है और उसको बीजेपी को दोषी ठहराना ठीक नहीं है। और वो बीजेपी को किसी को बाप नहीं मानते हैं, उनका सही बाप बाला साहब है और बाला साहब के नाम से वो शिवसेना आगे चलाएगी।
लेकिन उद्धव ठाकरे के लिए अब आपको क्या लगता है, उनके लिए क्या राह बची है? क्योंकि मंत्री तो एक के बाद एक डिप्लीट होते चले जा रहे हैं, हम तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, एक और मंत्री रवाना हो गए, अब आदित्य ठाकरे को छोड़कर कोई भी एमएलए जो मंत्री है उनके साथ नहीं बचा है।
हाँ, तो नहीं बचा है मतलब एक तो माननीय उद्धव ठाकरे जी हमारे अच्छे मित्र है, आदमी अच्छा भी है, वो कुछ दिन बीमार भी रहे हैं, उनके बारे में हमको बहुत बड़ी सिंपैथी भी है और बाला साहब के सही वारसदार के रूप में उन्होंने काम भी किया है। लेकिन माननीय उद्धव ठाकरे जी के साथ क्यों नहीं रह रहे इतने एमएलए और मिनिस्टर? उसका कारण यह है कि पक्ष प्रमुख की भूमिका अलग होती है और मुख्यमंत्री पद की भूमिका अलग होती है। जब मुख्यमंत्री बनने के बाद जो एमएलए है, मंत्री है, उनके समस्या की तरफ ध्यान देना चाहिए, उनको बजट बजट मंजूर करना चाहिए, उनको मिलना चाहिए। तो ये सब बातें तो नहीं होती थी, इसीलिए एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, चौथा, इसी तरह के मंत्री और एमएलए मतलब उनको छोड़कर जा रहे हैं। तो इसीलिए मतलब इसके बारे में उद्धव जी ने गंभीरता से सोचना है कि भाई उनकी क्या गलती हुई है। तो इसके लिए अभी क्या करेंगे, हर एक जो एमएलए है, एमएलए को कुछ न कुछ तो पावर लगती है, वो पावर मिली नहीं और इसीलिए वो एक के बाद दूसरे उनको छोड़कर जा रहे हैं।
अच्छा, ये बताइए रामदास जी, अगर डेप्यूटी स्पीकर ने फैसला ले लिया डिस्क्वालिफिकेशन का, जो कि तेवर पूरे दिख रहे हैं इस वक्त Maharashtra से, फिर क्या होगा? डिस्क्वालीफाई कर दिया, अयोग्य अयोग्य कर दिया विधायकों को, तब?
नहीं, विधायकों को अयोग्य करने का उनको अधिकार नहीं है, डिप्यूटी स्पीकर को कोई अधिकार नहीं है। और कैसा अवैध अवैध करेंगे? अगर टू थर्ड मेजोरिटी नहीं होती है तो ऑटोमेटिकली इनकी मेंबरशिप जा सकती है। लेकिन ऑलरेडी एकनाथ शिंदे जी के पास टू थर्ड मेजोरिटी से ज्यादा एमएलए है और इसीलिए डिप्यूटी स्पीकर को इनको सस्पेंड करने का, उनकी मेंबरशिप को एक धक्का देने का कोई अधिकार नहीं है। और ऐसा वो करेंगे मुख्यमंत्री के दबाव में, महाविकास आघाड़ी के दबाव में शायद डिप्यूटी स्पीकर उनको सस्पेंड करने का निर्णय ले सकते हैं। लेकिन कोर्ट में जाएगी एकनाथ शिंदे जी और कोर्ट बोलेगा, इलेक्शन का कमीशन बोलेगा कि ये गलत निर्णय है, तो टू थर्ड मेजोरिटी क्लियर है। लोकतंत्र में मतलब जो कानून बना है उसके मुताबिक पहले तो वन थर्ड था, वन थर्ड के बाद मतलब टूट फाट होती थी, लेकिन अभी उसके बाद टू थर्ड मेजोरिटी का कानून बन गया है।
हाँ।
टू थर्ड मेजोरिटी है तो उनको क्या डर है कि क्यों मतलब इनका मेंबरशिप ये करेगी। व्हिप जो होता है व्हिप हाउस में होता है, कोई हाउस के बाहर व्हिप नहीं होता है। और कोई व्हिप को कोई व्हिप के खिलाफ कोई इन्होंने कोई हुटिंग किया है ऐसा बिल्कुल है नहीं है, तो ऐसा कैसा निर्णय ले, ले, ले सकते हैं। तो इसीलिए वो एकनाथ शिंदे की बाजू गंभीर है और डिप्यूटी स्पीकर ऐसा निर्णय नहीं ले सकते।
अब एक, एक ठीक है, हाँ। ठीक है, अब एक गंभीर सवाल आपसे पूछ रही हूं सर रामदास जी, ये बताइए आप आप कल्पना कीजिए, अब अब लगभग एक सप्ताह हो रहा है, सारे विधायक वहां बैठे हुए हैं।
Anjana जी,
अब तो इनको सुरक्षा भी दी गई है, कई विधायकों को वाई कैटेगरी तक सुरक्षा दी गई है, वहां राज्यपाल ने मुंबई सीपी से बात की है। लौटना तो पड़ेगा ना। अभी खबर आ रही है कि 30 जून तक इन्होंने होटल का अपना बुकिंग बढ़ा लिया है, पर ऐसे नहीं चल सकता ना। एक सरकार को आप अधर में लटका के कितने दिन रखेंगे ऐसे?
नहीं, कितने दिन अभी आएंगे, अभी थोड़ा प्लानिंग हो जाएगा तो प्लानिंग होने के बाद वो आएंगे। हो गया, वो आने वाले ही थे, अभी दो तीन दिन बढ़ाए हैं, उसके बाद दो चार दिन में इधर मुंबई आएंगे और जो फैसला है फैसला हो जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, महाविकास आघाड़ी की सरकार जाएगी। और इसीलिए मुझे लगता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो आएंगे उधर, क्या हमेशा रहने के लिए थोड़ा ही गए हैं, कुछ दिन में वो इधर आ जाएंगे और हाउस में बहुमत सिद्ध करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।